बिस्मिल्ला रुख्मानी वहीम, अस्सलाम वालेकूम, वल्कम टू सिद्रास किचन, फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब, मैं उम्मीद करते हूँ आप सब खैर जिसने होंगे, आज मैं आपको चाओ मिन की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी, फ्रेंड्स सबसे पहले आपने मेरे चैल् आप तक परहुन जाएगी, चलिए फ्रेंड्स इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं, मैंने या पर गाजल ली है, मैं इसका ये वाला कॉर्णर उतार दूंगी, और मैं इसको यहां से कट कर लूंगी, अब मैंने शिमला मिश ली है, मैं इसका ये उपड़ वाला हिसा काड दूंगी, अब मैंने बंगो भी ली है, मैं इसको इस शेप में कट करने लगी हूँ, जिसको मैंने के लिए, मैंने तमाम चीजों का इस्तमाल किया है, मैंने एक पव चिकन लिया है, जिसको मैंने इस क्यूब में कट कर लिया, गाजरे ली है मैंने, तीन, इनको मैंने इसना से कट कर लिया, पूल लिया जिसको सोया सॉसूज, वीनीगर। ratios मंलें आध्रक लेसं का पेस्क लिया गुरी ही कुटी हुइ लाल मिर्च हडी मिर्च तीन मैं अची तरह बा TAK εे रही पाउन का थे ने झाल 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 तो पर मेरी स्पैकेटी बॉयल हो चुकी है अब मैं इसको स्टेन कर लूगी अब मैं इसको स्टेन कर जाएं अब इसके अब कर मैं राज़ दूगी अब इसके स्टेन कर दो जाएं आपके इनका तंप्रेचर नॉर्मल हो जाएं अब मैं इसके लिए और एड़ करने लगी हूँ ताके लिए आपस में जुड़े ना और मैं से अब अच्छे से मिक्स कर दूंगी यह देखिए एक एक लाइदा हो चुकी है मैंने इपने चुले का फ्लेम आउन कर लिया अब मैं इसकराई के अंदर आयलेट करूंगी अब मैं इसके लिए लसन का और अधर का पेस्ट आट कर दूंगी अब मैं इसको लाइट गोल्डन करूंगी अब यह पेस्ट लाइट ब्राउन हो चुका है अब मैं इसके दर यह चिकन आट करूंगी बॉन लाइट अब मैं इसको मैं दो चुका है अब मैं इसके अंदर यह चौप की हुई प्याज आट करूंगी अब मैं इसके अंदर यह गोजने अट कर दूंगी क्या है अब मैं अब मैं इसको कीजिए जनी आटा मिनस करूंगी झाल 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 यह तो माम मसाले अब इसको अची तरह से मिक्स कर लूँगी जो गुबी आज़ा आजा जो भी तरह से लाट्री आज़ा जाद रूदा जाए यह तो अच्छा यह तो आज़ा जाए तो आज़ा नहीं अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी आप देख सकते हैं यह नूदल्स एड़ कर दूँगी अब मैं इसके अंदर यह नूदल्स एड़ कर दूँगी जो हमने बॉय कर लिए अब मैं इसको छी तरह से मिक्स कर दूँगी अब मैं इसके अंदर से बन्याट कर दूँगी इसके इसका फ्लेवर और भी अच्छा जेगा इसको त्यार हो चुकी है अब मैं इसको डिश आउट करूँगी आप मैं मैं चौवन रेसिपी तियार हो चुकी है यह बहुत ही मसदर भी नहीं है मैं उमेद करते हैं यह रेसिपी आप ज़रूर प्राय करेंगे इसी के साथ मुझे इजादत दीजिए इन्शाला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी अला हाफीज झाल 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 झाल